हैं एंदिकेट टेस्ट के वो ट्रिक्स बताऊंगा जो आप बहुत कम टाइम में जो हैं मसी कुज कर सकते हैं, कैसे आप मसी कुज को कम से कम टाइम में सॉल्फ करेंगे ये वीडियो में आपको अभी ये ट्रिक बताऊंगा बिसमिल्लाई रह्मान रहीम असलाम लीकुम आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को के हवाले से पुरा अपडेट दूँगा के अपडेट टेस्ट 2023 कब उसके रिजिस्ट्रेशन शूरू होगी टेस्ट कब होगा रिजिस्ट्रेशन आप कैसे कर सकते कितने उनकी फीस है और उसके अलावा में आप लोगों को एंडिकेट टेस्ट के वो ट्रेक्स बताऊंगा ज कर सकते हैं क्योंकि एकमसी कुज सलूफ करने में काफी जादा टाइम लगता है तो विदाव ट्रेक्स आप उसको पूरा टाइम में सौर्फ नहीं कर सकते हैं लेहाजा इस वीडियो के अंदर में आपको ट्रिक बताऊंगा को उस ट्रिक्स आप एक KMS को कम से कम टाइम में सॉल्फ कर सकते हैं किसा आब KMS को कम से कम टाइम में सॉल्फ करेंगे यह वीडियो में मैं आपको अभी यह ट्रिक बताऊंगा इससे पहले में आपको यह बता दो कि एक खुशखबरी भी है आप लोगों के लिए कि PMDC के वेबसाइट पे वाकेदा एक नोटिफिकेशन शूरु हुआ है जिसमें यह बताया गया है कि PMDC में MBBS स्टूरंट्स के लिए 10% पासिंग मास जो है वो डिक्रीस कर दिये इससे पहले 65% जो है वो MBBS के लिए था और 55% जो है वो BDS के लिए था तो बहुत ज्यादा स्टूरंट्स जो हैं यह कंप्लेंट कर रहे थे कि यह पासिंग मास ज्यादा है इसको कम कर दिया जाए तो लहाज़ा मेरे खाल में इस नोटिफिकेशन के अंदर 10% जो है वो डिक्रीस कर दिया गया है लेकिन इस के साथ स्टूरंट्स के साथ पासिंग मास के साथ उन स्टूरंट्स की जिए वो खुशखबरी है जो के प्राइवेट यूनिवरसिटी में मेडिकल करना चाहते हैं जो अच्छे मेडिकल कॉलेज के अंदर जो है अड्मिशर लेना चाहते हैं उनका पासिंग मास के अंदर आप एड्मिशन ले सकते हैं लेकिन वो स्टूरंट जो के प्राइवेट यूनिवस्टी में में करना चाहते हैं तो उनकी लिए पर जो है यह खुश्खबरी है कि वह पासिंग मासुन के लिए जो है दस नमबर कंग हो गया है अच्छे इसके लावे मैं आपको यह बताता जाओं कि मैं जो एमडिकेट टेस्ट की रिजिस्ट्रेशन है वो कब से शूरू हो रहा है और टेस्ट जो है वो कौन से डेट पर होगा अच्छे इससे पहले मैं तोड़ा सा आप लोग को ब्रीफ करता जाओं कि एमडिकेट टेस्ट देने से पहले आप लोग के माइन में तोड़ा सा यह होना चाहिए कि इसमें कौन कौन से सब्जिक्स होते हैं और हर एक सब्जिक्स से कितने MCQs जो है वो आते हैं तो सबसे पहले अगर मैं आपको बता दूँ कि आप लोग का सबसे ज़्यदा फोकस ज अब कमिस्ट्री से 54 और फिजिक्स से भी 54 MCQs आते हैं आचा इसके बाद पिर इंग्लिश है तो इंग्लिश में 20 MCQs जो हैं इंग्लिश से आते हैं और इसके बाद जो लास्ट किटिगरी है वो है लॉजिकल तो जो लॉजिकल क्वेस्टन है इससे 10 MCQs आते हैं तो यह टो तो मैंने आपको बताया दे कि मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा कि उसके तुरू आप जो है यह MCQs जो हैं जिल्दी सॉल्फ कर सकते हैं और टाइम से पहले आप जो है या टाइम के अंदर आप वो सारे MCQs के पेपर को सॉल्फ कर सकते हैं अचा यह जो एमटिकेट 13 जुलाई 2023 से शुरू होगा और 20 जुलाई 2023 जो है उसका लास्ट डेट होगा ठीक है मतलब यह नार्मल फीज के साथ है अगर नार्मल फीज के साथ आप करना चाहें तो 13 जुलाई से शुरू होगा और यह 20 जुलाई पे इसका लास्ट डेट है अचा इसके बाद जो है ले लेट फीस के साथ रेजिस्ट्रेशन कौन सा डेट होगा अच्छा सबसे इंपोर्टेंट जो वह है जो मुझसे कमेंट सेक्षन में स्टुर्ट्स बहुत ज्यादा पूछते हैं मुझे कॉल आती हैं स्टुर्ट्स बताते हैं कि सर एंटिकेट टेस्ट होगा कब तो जो मैंन क है कि एंटिकेट टेस्ट होगा कब तो उसका का अंसर यह है कि एंटिकेट टेस्ट जो है वह 27 अगस्त होगा ठीक है अच्छा इसके एलाव में आप लोगों को तोड़ा सा और भी ब्रीफ करता जाऊं यो पीम्टीसी हैं उन्होंने एक सलेबस इशू किया है पूरे मुल्क के लिए जो एंटिकेट टेस्ट होगा पूरे मुल्क के तुरू जो है यह एक ही सलेबस के अंडर होगा अच्छा पिर जो है क्या होगा हर एक प्रोवेंस को जो है हर एक प्रोवेंस का पेपर अलग-अलग होगा सलेबस पूरे मुल्क का एक है ठीक है लेकिन पेपर जो पे अपना पेपर बनाएगा खुद तो पेपर वो चेंज होगा केपी का पेपर चेंज होगा पंजाब का पेपर चेंज होगा सिंद के चेंज होगा बलोजस्तान का चेंज होगा अच्छा अब यह यह भी आप लों के माइन में होना चाहिए कि सलेबस एक है तो एक ही सलेबस location अब केपी में कोन से सेंटर on location है पिशावर है, इसके अलावा हरीपूर है और अब एसके अलावा जैने चैपी सक्रीडे में सक्रियर कर सारे मैं आप शूस-नद्र कर देड़ीजी का घूरा गैपीकर्णी नू ने कि अब लेकिन सबसे ज़्यादा इम्पोर्टन बात यह है कि आप उनकी तैयारी जो है शूरू करें ठीक है टाइम आपके पास कम है और एक जो सजिशन में आपको दूंगा कि एटा की तैयारी के लिए कि आपका नीम जो है यह पूरा होना चाहिए अगर आपका नीम पूरा नहीं है तो पिर आप तैयारी नहीं कर सकते हैं आप इस नीम पूरे होने के मतलब यह नहीं है कि आप जो है सारा रा जो है बस सोते रहें लेकिन आप अपने नीम के लिए खामखा जो है प्रॉपर टाइम दे और इसकी लिए आप तैयरी शूरू करें टाइम आपके साथ कम है कल से चले यह स्क्रीन के तरफ जाते हैं मैं आप लोग को बता तो यह देखें एवंट कौन सा है यह एमडिकेट है अच्पी अच्छेपक पीएमडिकेट रिजिस्ट्रेशन स्टार्ट कब स्टार्ट हो रहा है यह 23 जुलाई दोजर तरईस मतलब 13 जुलाई से यह स्टार्ट होगा 13 जुलाई इनका Starting Date है, थीक है, तो मतलब, तीन निन बाद यहे तक्रीबन शूरू हो जाyard कि इसकी registration, और इसके Last Date कौन सा है, Registration 2020, इसका Last Date, Last Date इट यहे 20 July 2017 है, यहे 20 July तक आप Normal Fees के साथ यहे वह, वह Apply कर सकते हैं, और इसका Normal Fees 6000 रुपै है, थीक है अचा PMDC indicate late registration start अब 20 तक ढार्मल फीज के साथ है 20 के बाद जो है ढार्मल फीज हमा। चूरू हो जाएगी late फीज शूरू हो जाएगी तो late फीज के registration कब से start होगा वो 25 जूलाई से start होगा late फीज रिजिस्टरेशन ठीक है Late Feast Registration 25 July से शूरू होगा और Late Feast Registration जो है उसके Last Date जो है वो कौन सा है 29 July 2023 है 29 July 2023 के बाद आप Indicate के लिए Registration नहीं कर सकते है ठीक है अच्छा ये इनका Last Date ता मैंने आपको बता दिये ठीक है अब इसके बाद आप लोगोंने Apply कहां पे करना है कहां जाना है कौन से वेबसाइट पे जाना है और वहां पे आप लोगोंने Apply करना है लहाजा यहां पे यह Indicate जो इनका वह है वेबसाइट है यहां से आप लोगोंने Apply कर देना है ठीक है Indicate.pmc.gov.pk यहां पे जाके आप लोगों को बाकाईद है कि application form आएगा उस application form में आप से कौन कौन सी चीज़े की जरूरत पड़ेगी तो वो जो जो जरूरत पड़ेगी जो जो चीज़े हैं वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ उस हैं यहां पासवर्ड देएक यह पासवर्ड लाजभी होना चाहिए और आप लोग एक पासवर्ड के वाद आप लोग को लोगिन करना पड़ेगÁ अगर उसके बाद आप लोग को तरीके कार क्या है step 2 का क्या तरीके कार है step 2 यह है कि आपने sign up कर लिया है cn ic number और सारी चीज़ों से आपने sign up कर लिया है फिर आप लोग क्या करेंगे email के तुरू एक verification code आपको मिलेगा ठीक है उस verification code और एक link दिया होगा उससे आप लोग की verification होगी जब आपकी email verify हो जाए तो उसके बाद आप पर अपने उससे जो है login कर सकेंगे email date code from your email id ठीक है मतलब आप लोग सबसे पहले email account जो है वो verify करेंगे ठीक है उसके बाद पिर क्या होगा आप लोग उने login होना है और उसी email से और password से आप लोग लोग उन हो जाएंगे और proper एक फार्म आप लोग को दिया गया होगा वो फार्म लोग आप लोग फिल कर लेंगे और इसके बाद जो है आपको एक चालान प्रेंट के लिए आएगा अब वो चालान आप प्रेंट करेंगे और वो पर आप किसी bank में जो उस पे लिका होगा वो आप जमा कर सकते हैं tenha शालान चालान जो है और उसके बाद आप लोग कौन कोन से सेंटरं में जो है आप कर सकते हैं। PM DC ने कौन कोन से सेंटरं झो है वो है वह एलाइट करने हैं आ तो मैं आप लोग को बता देता हूँ. अगर आप लोग KPK में रहते हैं ठीके तो KPK में रहने के लिए सबसे पहले कौन सकौन से है For example यहाँ पे Hier अबटाबद है अबटाबद में सेंटर होगा पिशावर के अंदर सेंटर होगा दियेः कान के अंदर सेंटर होगा तुसवात के अंदर हरिपूर, बनू और कुहाट के अंदर जो हैं यह के पीके के यहां पे इलाट कर दिये जाएंगे और अगर आप लोग बलजस्तान में रहते हैं तो कोईटा है और गवादर हैं इसी तरह अज़ाद जमु कश्मीर के लिए मुझफराबाद है और मिरपूर है ठीके सिंद के लिए कराची हिदराबाद, सक्कर मिरपूर खास है लाड़काना है और नापशा है अगर आप पंजाब में रहते हैं तो पंजाब में सेंटर्स ज्यादा है पंजाब में आप लोग को राविल पिंडी है गुझरावाला है, लाहोर है, मुलतान है बहावलपूर है, डीजी खान है साहिवाल है, गुझरात है सरगोदा है, सयलकोट है रहीम यारखान और हसन अबदाल इसके बाद जहलम है ठीके, फैसलाबाद है ठीके, यह सेंटर जो है उसके लिए एप्लाई कर सकते हैं और उसके लिए आप अच्छे तरीके से तैयारी करें ताकि आपके अच्छे नमबर आ जाए तेंक्यू जी वस्सलाम